Hello everyone, welcome to Quant Study. आज हमारी Bank PO की क्वांट का फर्स्ट डे है और आज हम इसमें पढ़ेंगे हमारा फर्स्ट चैप्टर जो कि है परसेंटेज। परसेंटेज को हम तीन पार्ट्स में कंप्लीट करेंगे। फर्स्ट पार्ट में हम बेसिक्स पढ़ेंगे, सेकंड में बिगिनर लेवल के क्वेश्चंस होंगे और थर्ड पार्ट में एडवांस लेवल के क्वेश्चंस होंगे। शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप लोग हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें। इसके अलावा हम Facebook और इंस्टा पर भी एक्टिव हैं। डायरेक्ट लिंक्स आपको स्क्रीन पर दिख रहे होंगे। जल्दी से हर जगह हमें फॉलो कर लीजिए और कोई भी अपडेट मिस मत कीजिए। तो चलो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे परसेंटेज है क्या है, इसकी हम इंट्रोडक्शन पढ़ेंगे। आप देखो कि परसेंटेज दो शब्दों से बन, मिलके बनता है, एक है पर और एक है सेंटेज। तो सेंट क्या होता है? सबसे पहली चीज़ आती है सेंट एक मैथमेटिकल यूनिट है जिसकी वैल्यू हंड्रेड है। आसान शब्दों में कहें तो हंड्रेड को ही हम सेंट कहते हैं। फिर बात आती है परसेंट क्या होता है। जैसा कि आप नाम से ही देख सकते हैं, per means divided by, cent means hundred. तो कोई भी नंबर जब हंड्रेड से डिवाइड होगा वो परसेंट में बदल जाएगा। एक एग्जांपल दी है मैंने यहाँ पे, जैसे कि एक नाइन परसेंट है, अगर हम इसको फ्रैक्शन में लिखें तो ये बन जाएगा नाइन बाई हंड्रेड। तो इसका मतलब क्या हुआ, जब नाइन को हमने हंड्रेड से डिवाइड किया तो वो नाइन परसेंट कहलाएगा। ठीक है, इसमें नाइन जो है न्यूमिनेटर दिख रहा है आपको और हंड्रेड जो है वो है डिनोमिनेटर। परसेंटेज को हम फ्रैक्शन में कन्वर्ट करते हैं तो हमें दो चीज़ें मिलती हैं, न्यूमिनेटर डिनोमिनेटर, जैसा आपने पिछले स्लाइड में भी देखा। तो ये मैंने कुछ और एग्जांपल्स दी हैं जिससे आपको ये चीज़ ज़्यादा क्लियर हो जाएगी। अब हमने यहाँ पहली एग्जांपल में लिखा है इलेवन बाई हंड्रेड। इसमें जो अपर पार्ट है फ्रैक्शन का उसको हम न्यूमिनेटर कहेंगे और जो लोअर पार्ट है उसको हम डिनोमिनेटर कहेंगे। परसेंटेज के केस में लोअर पार्ट हमेशा हंड्रेड ही होगा, तभी हम उसको इलेवन बाई हंड्रेड को हम कन्वर्ट करेंगे जब परसेंट में तो हमें इलेवन परसेंट मिल जाएंगे। Second example same seven by hundred जिसको हम सेवन परसेंट कहते हैं। थर्ड एग्जाम्पल थर्टी थ्री बाई हंड्रेड जिसको हम थर्टी थ्री परसेंट कहते हैं। इन सब से आप एक डेफिनेशन भी डिराइव कर सकते हो कि परसेंटेज बेसिकली एक फ्रैक्शन ही है जिसका डिनोमिनेटर जो है वो हमेशा हंड्रेड होगा, जैसा कि मैंने आपको अभी अभी बताया। अब ये जो चीज़ आपको दिख रही है फ्रैक्शन वैल्यू, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है। ठीक है, तो मेरी रिकमेंडेशन है कि ये जो जितने भी आपको पॉइंट्स दिख रहे हैं ये मस्ट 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 आपको याद करने ही करने हैं, क्योंकि स्पीडी कैलकुलेशंस में ये वैल्यूज़ बहुत काम आती हैं। अगर आपको पता होगा वन बाई फाइव की वैल्यू ट्वेंटी परसेंट है या फिर ट्वेंटी परसेंट की वैल्यू वन बाई फाइव है, तो आप हवा में ही कोई भी कैलकुलेशन कर सकते हैं, रादर देन आप ट्वेंटी परसेंट को पहले लिख कर कन्वर्ट करें फिर उसके बाद कैलकुलेशन करें। वीडियो को पॉज करें और इन्हें अभी के अभी नोट डाउन कर लीजिए। ये रही नेक्स्ट टेन फ्रैक्शन वैल्यूज़ की वीडियो, इसको भी पॉज करें और नेक्स्ट टेन वैल्यूज़ भी अभी के अभी नोट डाउन करें। और सिर्फ नोट डाउन ही नहीं करना है, इनको अच्छे से याद भी करना है।
अब ये एक काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इस पॉइंट की हेल्प से आपकी कैलकुलेशन छोटी हो जाती है क्योंकि आपको एग्जैक्ट वैल्यूज़ पर काम नहीं करना पड़ता। तो इस नोट, ये नोट कह रहा है कि जब भी कोई आंसर जिसको हमें कैलकुलेट करना है, अगर वो पूछा होगा कि हमें आंसर निकालना है परसेंटेज या फिर रेशियो के उसमें, तो हमें एग्जैक्ट वैल्यू पर काम करने की ज़रूरत नहीं है। हम सिंपली रेशियो, जो भी वैल्यूज़ होंगी उनको रेशियो में कन्वर्ट करके भी उस पर काम कर सकते हैं और परसेंटेज या फ्रैक्शन में कन्वर्ट करके भी उनको, उन पर काम कर सकते हैं। ये आया पहला क्वेश्चन। अब इससे शुरुआत करते हैं। पहले आप वीडियो को पॉज कर लो अगर आपको लगता है आप इसे सॉल्व कर सकते हैं। वैसे तो बहुत बेसिक सा और बहुत इजी सा क्वेश्चन है, अगर आप इसको कर सकते हैं तो वेल एंड गुड, अगर नहीं कर सकते तो अब मैं आपको इसका आंसर दिखाने जा रहा हूँ। अब इस क्वेश्चन के पहले पार्ट को कंसीडर करते हैं जो कि है ट्वेंटी परसेंट ऑफ फोर एटी। इसे हम लिख सकते हैं twenty upon hundred into four eighty. Zeros जो हैं वो आप देख सकते हो कैंसिल आउट हो जाएंगे और हमारे पास बचेगा सिर्फ फोर्टी एट इंटू टू, जिसका मल्टीप्लिकेशन का रिजल्ट आएगा नाइन्टी सिक्स। ये तो हो गया ट्रेडिशनल मेथड, पर हमें क्या करना है, हमें कम से कम लिखना है और जल्दी से जल्दी सॉल्व करना है। अच्छा, अब हमें पता है कि ट्वेंटी परसेंट जो है वो वन बाई फाइव होता है, तो हम इसे लिखने के बजाय सीधा वन बाई फाइव इमेजिन कर लें। अब नेक्स्ट स्टेप हमें क्या करना है, फोर एटी को सिर्फ वन बाई फाइव से मल्टीप्लाई करना है। ठीक है, फोर एटी को वन बाई फाइव से आप मल्टीप्लाई कह सकते हो या फिर फोर एटी को फाइव से डिवाइड ये भी कह सकते हो। जब आप फोर एटी को फाइव से डिवाइड करोगे तो आपके पास नाइन्टी सिक्स आ जाएगा। सो ये सर्कल किया हुआ पोर्शन है जो सॉल्व हो चुका है और इसका रिजल्ट हमारे सामने है नाइन्टी सिक्स, ये भी लिखा हुआ है। अब नेक्स्ट पार्ट को सॉल्व करते हैं। नीचे देखिए राइट साइड में eleven one by nine percent of seven twenty, जो सेकंड पार्ट है हमने लिख लिया। अब आपको जो मैंने स्टार्टिंग में फ्रैक्शन वैल्यूज़ लिखने को कही थी, अगर आप उन पे देखेंगे तो आपको नज़र आएगा इलेवेंथ पॉइंट जो है eleven one by nine percent की वैल्यू दी हुई है वन बाई नाइन। ठीक है, तो अब हमें जो करना है सेवन ट्वेंटी को सीधा वन बाई नाइन से मल्टीप्लाई करना है या आसान भाषा में कहें सेवन ट्वेंटी को नाइन से डिवाइड करना है। आप सेवन ट्वेंटी को नाइन से डिवाइड करोगे आपके पास एटी आ जाएगा। अब दोनों हमारे सेक्शन सॉल्व हो चुकी हैं, एक का आया नाइन्टी सिक्स आंसर, दूसरे का एटी। इन दोनों को सम करेंगे हमारे पास आएगा वन हंड्रेड एंड सेवेंटी सिक्स और वन हंड्रेड सेवेंटी सिक्स हमारे इन चार ऑप्शंस में कहीं नज़र नहीं आ रहा, तो हमारा आंसर होगा fifth option none of these. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन है if A is twenty five percent of B then B is what percent greater than A. ये जो ग्रेटर वर्ड है ना, ये पूरे क्वेश्चन का मतलब बदल देता है। हमें सीधा सीधा नहीं पूछना कि बी ए को ए के मुकाबले क्या है, उन्होंने कहा है बी ए से कितना बड़ा है। तो स्टार्ट करते हैं ट्रेडिशनल मेथड से।
हमने लिखा A is equals to twenty five percent of B, A is equals to twenty five upon hundred into B. इसको सॉल्व करते करते हम पहुँचे फोर्थ लाइन में, A upon B is equals to one by four. अब हमने क्या किया, ए को हमने एक्स ले लिया, बी को हमने फोर एक्स ले लिया। अब इन्होंने ग्रेटर पूछा है तो हम बी और ए में का सब्ट्रैक्शन लेंगे। बी बड़ा है तो बी से ए को माइनस करेंगे, हमारे पास थ्री एक्स आ जाएगा। एक चीज़ ध्यान रखना, जब भी ग्रेटर, लेसर, मच या फिर लेस, मोर ऐसे वर्ड यूज़ होंगे तो हमेशा सब्ट्रैक्शन होगी। आप B is greater than A कहो या A is less than B कहो, बात सेम ही रहेगी, बी ए से बड़ा ही रहेगा और बी से ही ए माइनस होगा। वापस आते हैं अपने क्वेश्चन पर। बी माइनस ए हमारे पास आ गया थ्री एक्स, हमें परसेंटेज निकालनी है विद रिस्पेक्ट टू ए, क्योंकि इन्होंने पूछा है B is what percent greater than A. तो बी माइनस ए आया हमारे पास थ्री एक्स, ए था हमारे पास x, three x divided by x into hundred हमारे पास आ गया थ्री, थ्री हंड्रेड परसेंट। ये तो था ट्रेडिशनल मेथड। अब हम करेंगे नए मेथड से। आपको याद होगा मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि आंसर अगर रेशियो या परसेंटेज में पूछा हो तो हमें एग्जैक्ट वैल्यू लेने की ज़रूरत नहीं है। तो अब क्वेश्चन में क्या कहा गया है, A is twenty five percent of B है। हम एज्यूम कर लेते हैं बी हंड्रेड है और ए ट्वेंटी फाइव है। और इसको और छोटा कर दें क्योंकि हम रेशियो में भी काम कर सकते हैं, आंसर हमें परसेंटेज में देना है। तो ए वन आ जाएगा, बी फोर आ जाएगा। अब उन्होंने पूछा है कि बी ए से कितना बड़ा है, तो बी ए से तीन नंबर बड़ा है, ये मैंने रेड से मार्क किया हुआ है, ठीक है। अब परसेंटेज की बात करें तो बी कितना बड़ा है, तीन बड़ा है, किससे बड़ा है, ए से बड़ा है, तो ए का वैल्यू आ गई डिनोमिनेटर में, बी की वैल्यू आ गई न्यूमिनेटर में, इंटू हंड्रेड किया हमने तो बी ए से थ्री हंड्रेड परसेंट बड़ा है। <clears throat> ये आता है हमारा next question, if A is twenty percent less than B then B is what percent more than A. अब एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, ट्वेंटी परसेंट नॉर्मल और ट्वेंटी परसेंट लेस, इन दोनों में क्या डिफरेंस है। फॉर एग्जांपल इन्होंने कहा होता A is twenty percent of B, तो वो मैं आपको पिछले क्वेश्चन में भी बता चुका हूँ, बी लेते हम हंड्रेड, ए लेते हम ट्वेंटी परसेंट। पर इन्होंने कहा है B is twenty percent, sorry A is twenty percent less than B, यानी अगर हम बी को हंड्रेड लेंगे तो हम हंड्रेड से ट्वेंटी परसेंट माइनस करेंगे, वो आ जाएगा हमारे पास एटी। तो यहाँ आपको आंसर में दिख रहा है कि ए जो है हंड्रेड माइनस ट्वेंटी एटी है, बी हंड्रेड रहेगा। इसको और रिड्यूस करेंगे तो फोर इज टू फाइव की रेशियो आ जाएगी। बी ए से कितना बड़ा है, बी ए से वन बड़ा है। परसेंटेज निकालेंगे, वन आ गया B minus A upon four आ गया ए की वैल्यू इंटू हंड्रेड, तो ये आ जाएगा हमारे पास ट्वेंटी फाइव परसेंट। तो बी ए से ट्वेंटी फाइव परसेंट बड़ा है।
अब ये क्वेश्चन जो है, अभी तक हमने जो पिछले मेथड किए ये उससे भी हो सकता है, पर मैं आपको इस क्वेश्चन में एक और नया मेथड सिखाऊंगा। आप चूज़ कर लीजिएगा कि कौन सा मेथड आपको बेटर लगे, आप उस क्वेश्चन के हिसाब से कर सकते हैं। ये क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट वाले तरीके से भी हो सकता था, पर एक नया मेथड सीख लेते हैं इसी वीडियो में तो ज़्यादा मज़ा आएगा। अच्छा, क्वेश्चन है A is twelve one by two percent less than B, C is fourteen two by seven percent more than B. हमें ए बी सी की रेशियो निकालनी है। अच्छा, सबसे पहली चीज़ तो ये जो हमने फ्रैक्शन वैल्यू पढ़ी twelve one by two percent को जो हम वन बाई एट लिखते हैं, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि अगर हमारे पास टोटल एट यूनिट्स हैं, ये जो वन बाई एट लिखा होता है हमने, जो डिनोमिनेटर में एट होता है, हम इसको टोटल मानते हैं। अगर हमारे पास टोटल एट यूनिट्स हैं तो उस एट का twelve one by two percent होगा वन यूनिट। मैं फिर से रिपीट करता हूँ, अगर हमारे पास टोटल एट यूनिट्स हैं, उस एट यूनिट्स का twelve one by two percent होगा वन यूनिट। आप अपने कैलकुलेटर में भी देख सकते हैं, एट लिखिए और ट्वेल्व वन बाई टू यानी कि ट्वेल्व पॉइंट फाइव से की परसेंटेज से मल्टीप्लाई करके देखिए, आपके पास वन आएगा। अब क्वेश्चन कह रहा है कि ए जो है वो twelve one by two percent B का नहीं है, वो twelve one by two percent B से कम है। यानी अगर बी एट यूनिट है तो वो जो ट्वेल्व वन बाई टू जो वैल्यू आई थी वन यूनिट, वो एट यूनिट से वन यूनिट कम है। तो वही मैंने क्वेश्चन सोल्यूशन में भी लिखा है। रेशियो पे आइए आप सीधा, ए इज टू बी है सेवन इज टू एट। क्यों? क्योंकि बी है एट और ए जो है twelve one by two percent कम है, यानी वन यूनिट कम है। वैसे ही हम सी पे काम करेंगे, fourteen two by seven percent को हम वन बाई सेवन सेवन लिखते हैं, बी को हमने सेवन की वैल्यू दी, सी जो है fourteen two by seven percent B से बड़ा है तो हम सी में वन ऐड कर देंगे, तो बी इज टू सी की रेशियो आ जाएगी सेवन इज टू एट। आप राइट साइड में देखेंगे, फर्स्ट इक्वेशन से हमारे पास आया A is to B seven is to eight, second equation से हमारे पास बी इज टू सी आया सेवन इज टू एट। अब हम सिर्फ इसी पोर्शन पे फोकस करेंगे। आप देख सकते हैं कि हमारे पास इन इन दोनों जो दो इक्वेशंस थी ए इज टू बी और बी इज टू सी, उसमें हमारे पास बी कॉमन था। अब हम बी को अगर एक कॉमन नंबर कॉमन वैल्यू दे दें तो हमारे पास ए और सी के बीच का रिलेशन आ जाएगा, है ना। तो हम क्या करेंगे, फर्स्ट इक्वेशन में बी को सेवन से मल्टीप्लाई कर देंगे, मतलब पूरी पूरी फर्स्ट इक्वेशन को ही सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे, और सेकंड इक्वेशन में बी को यानी कि पूरी की पूरी सेकंड इक्वेशन को ही एट से मल्टीप्लाई कर देंगे। फर्स्ट इक्वेशन में जब ए सेवन से मल्टीप्लाई होगा तो फोर्टी नाइन आ जाएगा, बी जब सेवन से मल्टीप्लाई होगा फिफ्टी सिक्स आ जाएगा, और सेकंड इक्वेशन में सी जब एट से मल्टीप्लाई होगा तो सिक्सटी फोर आ जाएगा। और यही है हमारी A is to B is to C की रेशियो।
अब हमारे पास आता है नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन ये वैसा ही है जैसे अभी तक हमने पीछे किए, बस मैंने एक स्टेटमेंट में दे दी है और कुछ नहीं है। एक पर्सन की सैलरी पहले थी थर्टी फाइव हंड्रेड, अब वो इंक्रीज़ हो गई है फाइव थाउजेंड। अब उन्होंने पूछा है कि कितने का इंक्रीज़ हुआ, ये हमें, मैंने मेंशन नहीं किया है पर आप ध्यान रखना कि ये हमें परसेंटेज में निकालना है। ऐसे तो क्वेश्चन सीधा सीधा हो गया कि थर्टी फाइव हंड्रेड पहले थी, फाइव थाउजेंड अभी थी, फिफ्टीन हंड्रेड का इंक्रीज़ हुआ, पर क्वेश्चन हमें परसेंटेज में निकालना है। पहले आप वीडियो को पॉज करो और अगर आप इस चीज़ को सॉल्व कर सकते हो तो बहुत अच्छी बात है। अब मैं इस चीज़ का सोल्यूशन आपको दिखाने जा रहा हूँ। वही हमने नया मेथड जो सीखा आज वो वाला हमने अप्लाई किया। प्रीवियस लिखा थर्टी फाइव हंड्रेड, न्यू लिखा फाइव थाउजेंड। हमें पता है कि हमें परसेंटेज में आंसर निकालना है, ये जो मैंने अभी इस, इस बार ब्रैकेट में लिखा है। तो हम इसको रिड्यूस करेंगे, प्रीवियस हो जाएगी हमारी सेवन यूनिट्स, न्यू हो जाएगी हमारी टेन। अच्छा, अब इन्होंने कहा है कि कितना इंक्रीज़ हुआ है, सेवन से कितना इंक्रीज़ हुआ है, तीन का इंक्रीज़ हुआ है। तो हम परसेंटेज क्या लिखेंगे, परसेंटेज निकालनी हो हम तीन लिखेंगे न्यूमिनेटर में, किससे इंक्रीज़ हुआ है, सेवन से इंक्रीज़ हुआ है, तो सेवन लिखेंगे डिनोमिनेटर में, उसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे परसेंटेज निकालने के लिए। हमारे पास आ जाएगा three hundred by seven percent, जिसको हम forty two six by seven percent भी कहते हैं। अब आया हमारा question number six. Question number six कहता है कि अगर एक रेक्टेंगल की लेंथ तीस परसेंट से इंक्रीज़ कर दी जाए, हमें नहीं पता उसकी एट प्रेजेंट लेंथ क्या है, उन्होंने बस कहा है कि जितनी भी थी पहले उससे तीस परसेंट इंक्रीज़ कर दो और ब्रेड्थ को डिक्रीज़ किया जाए बीस परसेंट, तो जो नया एरिया होगा वो कितने परसेंट इंक्रीज़ होगा। अब ये क्वेश्चन कैसे करना है, हम सोल्यूशन पे आते हैं। हमने लिखा है सबसे पहले हमें पता है तीस परसेंट को अगर हम फ्रैक्शन में लिखेंगे वो थर्टी बाई हंड्रेड होगा, जिसको हम थ्री बाई टेन भी लिखते हैं, ठीक है। अब उन्होंने क्या कहा है, मैंने क्वेश्चन में उन्होंने परसेंटेज में आंसर पूछा है, तो मैंने आपको बताया था परसेंटेज और रेशियो में आंसर पूछा हो तो हमें एग्जैक्ट वैल्यू पे काम करने की ज़रूरत नहीं है। हम क्या करते हैं, ओरिजिनल लेंथ को टेन ही एज्यूम कर लेते हैं, जो भी यूनिट होगा वो उससे फ़र्क नहीं पड़ता। टेन यूनिट्स हमने ओरिजिनल लेंथ रेक्टेंगल की एज्यूम कर ली। उन्होंने कहा है कि थर्टी परसेंट इंक्रीज़ हुई है, तो हम टेन में जब थ्री यूनिट्स ऐड करेंगे हमारे पास न्यू लेंथ आ जाएगी जो कि है थर्टीन। वैसे ही हम ट्वेंटी परसेंट पे काम करेंगे, ट्वेंटी परसेंट हमें पता है वन बाय फाइव होता है, ओरिजिनल ब्रेड्थ हमने फाइव ले ली, अब इसमें रिड्यूस हो रही है तो हम फाइव माइनस वन करेंगे तो हमारे पास न्यू ब्रेड्थ आ जाएगी फोर। अब ओरिजिनल एरिया आप देख सकते हैं, हमने ओरिजिनल लेंथ ली टेन और ओरिजिनल ब्रेड्थ ली फाइव, तो हमारा ओरिजिनल एरिया क्या आ गया फिफ्टी। अब न्यू एरिया क्या आएगा, और न्यू लेंथ ली हमने थर्टीन, न्यू ब्रेड्थ ली हमने फोर और इनको मल्टीप्लाई कर दिया, न्यू एरिया हमारा आ गया फिफ्टी टू। आप ऐसे ही देख सकते हो कि हमारा न्यू एरिया बड़ा आया है, तो हमारा क्वेश्चन अभी तक सही जा रहा है। अब क्या किया उन्होंने क्वेश्चन में पूछा है कितना इंक्रीज़ हुआ है, तो हमें दिख रहा है फिफ्टी से फिफ्टी टू दो ही इंक्रीज़ हुआ है, इसी को हमने परसेंटेज में निकालना है। दो लिख दी हमने न्यूमिनेटर, कि किससे इंक्रीज़ हुआ है, फिफ्टी से इंक्रीज़ हुआ है, वो आया डिनोमिनेटर और हमने मल्टीप्लाई कर दिया हंड्रेड के साथ, तो हमारा फोर परसेंट आ गया आंसर।
ये रहा आज के सेशन का सबसे लास्ट क्वेश्चन और ये बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है, बट जस्ट बिकॉज ये फ्रैक्शन में है तो मैंने सोचा ये डाल देता हूँ। कुछ बच्चों को फ्रैक्शन, न्यूमिनेटर में फ्रैक्शन है और डिनोमिनेटर में फ्रैक्शन है, उसको सॉल्व करने में प्रॉब्लम होती है, पर अगर आपको आता है तो आप वीडियो को पॉज करो और एक बार इसको ट्राई करो। अब मैं इसको इसका आंसर आपको दिखाने जा रहा हूँ। सो ये रहा इसका आंसर। हमने न्यूमिनेटर में लिखा टू बाई थ्री, क्योंकि पूछा है two by three is what percent of one by three, ये तो बिल्कुल सीधी सीधी लाइन है। हमने न्यूमिनेटर में लिखा टू बाई थ्री, डिनोमिनेटर में लिखा वन बाई थ्री। अब फ्रैक्शंस जब आपको सॉल्व करनी होती है तो एक चीज़ याद रखना, न्यूमिनेटर जो हमने ऊपर लिखा है उसमें भी फ्रैक्शन है ना, तो न्यूमिनेटर में जो न्यूमिनेटर का भी न्यूमिनेटर है, यानी कि जो टू है वो ऊपर वाली फ्रैक्शन का न्यूमिनेटर है और वन है वो नीचे वाली फ्रैक्शन का न्यूमिनेटर है, और जो थ्री है वो ऊपर वाली फ्रैक्शन का डिनोमिनेटर है, सेम थ्री नीचे वाली फ्रैक्शन का भी डिनोमिनेटर है। हम न्यूमिनेटर से न्यूमिनेटर को ही काट सकते हैं, डिनोमिनेटर से डिनोमिनेटर को ही काट सकते हैं। ये थोड़ा मैसी हो रहा है, पर आप देखिए इसको बिल्कुल बेसिक भाषा में कहें तो ऊपर वाली टर्म को ऊपर वाली टर्म से आप काटोगे, नीचे वाली टर्म को नीचे वाली टर्म से काटोगे। आपने थ्री से थ्री को काट दिया, आपके पास बचा two divided by one, one into hundred, जो कि टू इंटू हंड्रेड ही हुआ। तो two by three is two hundred percent of one by three. इसी के साथ हमारा सेशन ख़त्म होता है। आप इस चैनल को प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.